तुम अकेले चलने की हिम्मत तो करो, ईश्वर हजारों रास्ते देने को तैयार हैं। आज 8 July 2021 है। डियर फ्रेंड्स, हमारे टेबल के ऊपर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंडिया और टर्की के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले let me tell you, let me inform all of you guys कि अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको घर से बाहर निकलने की भी अब ज़रूरत नहीं है। एक complete online smart course available है। ये स्मार्ट कोर्स भारत की बेस्ट फैकल्टीज ने मिलकर बनाया है। ये स्मार्ट कोर्स की सारी डिटेल्स आपको हमारे मोबाइल ऐप या फिर हमारी वेबसाइट के ऊपर से मिल जाएगी। आज के लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, check out my Telegram channel, you can follow me on Facebook. कल मैंने टेलीग्राम चैनल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन दिया था, I am sure आपने उसको पढ़ लिया होगा। और अगर आप एक नए स्टूडेंट हैं तो let me tell you, please do join my Telegram channel, क्योंकि मेरे लेक्चर के साथ जुड़ी हुई कोई भी अगर अपडेट है तो यही एक जगह है जहां से आपको राइट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इंडिया टर्की, इंडियन एक्सप्रेस का ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। भारत के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में अगर हम देखें, I am talking about Afghanistan, यहाँ से अगर हम जाएं ऊपर तो नॉर्थ वेस्टर्न साइड में अफगानिस्तान पड़ता है। तो अफगानिस्तान में क्या नई चीज़ हो रही है? अफगानिस्तान में तालिबान जो है वो धीरे धीरे ताकतवर बनता जा रहा है। फिर यूएसए जो है वो यहाँ से, यूएसए और नाटो की फोर्सेस जो हैं वो अफगानिस्तान को एग्जिट कर रही हैं और हो सकता है कि तालिबान जो है वो पूरा कंट्रोल ले ले अफगानिस्तान देश का। पाकिस्तान जो है वो ता, तालिबान को सपोर्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इस रीजन की जब हम बात करें तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जब हम बात करें तो सिर्फ पाकिस्तान एक इम्पोर्टेंट प्लेयर नहीं है, इसके अलावा भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लेयर है यहाँ पर और उसका नाम है टर्की। टर्की, फिर एक देश है ये वाला कतार, राइट, ये कतार यहाँ पर पड़ता है, and then you have China. ये तीन देश जो हैं, ये तीनों देश अफगानिस्तान की बात करें तो एक इम्पोर्टेंट प्लेयर्स हैं। लेकिन आज हमारा फोकस जो है वो एक ही देश के ऊपर है, that is Turkey. आज हम टर्की के बारे में ही बात करने वाले हैं, राइट। भारत और टर्की के रिलेशनशिप, भारत और टर्की के रिलेशनशिप जो है वो इतने कोई ख़ास फ्रेंडली नहीं है, इतने कोई ख़ास दुश्मनी भी नहीं थी। लेकिन अगर हम इतिहास से आज तक देखें तो कुछ जगहें ऐसी रही हैं जहां पर दोनों देशों ने मिलकर काम किया है, कुछ जगह ऐसी रही है जहां पर दोनों देश जो हैं वो एक दूसरे के अगेंस्ट में रहे हैं। अब पाकिस्तान की तरफ भी टर्की का झुकाव जो है वो काफ़ी बढ़ता जा रहा है। यूएसए यहाँ से यानी यहाँ से यानी कि अफगानिस्तान से निकल रहा है तो टर्की चाहता है कि काबुल एयरपोर्ट का कंट्रोल जो है वो टर्की को मिल जाए। टर्की एक लंबे समय से काबुल एयरपोर्ट जो है उसकी सिक्योरिटी प्रोवाइड करता आया है और दोनों देशों की बात करें यूएसए और टर्की की, तो इनके रिलेशनशिप भी काफ़ी अच्छे थे, लेकिन पिछले कुछ सालों की बात करें, कुछ लगभग पाँच सालों के पीरियड्स के ऊपर अगर आप नज़र डालेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि कई बार टर्की ने कुछ ऐसी चीज़ें की हैं जिससे यूएसए जो है वो काफ़ी नाराज़ हो गया है। तो उनके रिलेशनशिप में भी नई क्रैक्स हमें देखने को मिलती है। या फिर आप कह सकते हैं कि टर्की का जो दूसरे देशों के साथ डील करने का जो एक रवैया है, जो एक एटीट्यूड है, उसमें एक ज़बरदस्त बदलाव हमें देखने को मिला है। अंकारा और काबुल, अंकारा यानी कि टर्की का कैपिटल अंकारा और काबुल, इस्तानबुल जो है वो इसका कैपिटल नहीं है। Istanbul is a bigger city, लेकिन Ankara, Istanbul is again a very famous city as well, लेकिन इसका कैपिटल जो है टर्की का that is Ankara. तो अंकारा और काबुल जो हैं उन्होंने अभी कुछ समय पहले की बात है कि उन्होंने 100 साल सेलिब्रेट किए डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप के। तो बहुत ही पुराना रिश्ता है अफ़गानिस्तान और टर्की का। ऐसा नहीं है कि पिछले 20 सालों से ही टर्की यहाँ पर इन्वॉल्व है, उससे पहले भी टर्की के रिलेशनशिप अफ़गानिस्तान के साथ काफ़ी अच्छे रहे हैं। टर्की ने नेटो मिलिट्री मिशन को भी ज्वाइन किया इन अफ़गानिस्तान। तालिबान ने जब कंट्रोल कर लिया था अफ़गानिस्तान को, और हमने इससे पहले भी डिस्कशन की थी कैसे हमारी फ़्लाइट जो है उसको हाईजैक किया गया था और उस टाइम पर वहीं अफ़गानिस्तान के कांधार एयरपोर्ट पर ही लेकर गए थे इस प्लेन को, और फिर उस टाइम पर तालिबान की ही सरकार थी अफ़गानिस्तान में। तो टर्की ने नेटो फोर्सेस को ज्वाइन किया। तालिबान जब you know 2001 में तालिबान के हाथ से एक पावर चला गया, तो टर्की जो है जब से इन्होंने ज्वाइन किया है तब से टर्की ने कॉम्बैट रोल को you know join नहीं किया। टर्की ये वहाँ पर अपने सोल्जर्स को नहीं भेज रहा है। टर्की ने क्या किया, जैसे भारत ने किया है वैसा ही टर्की ने अफगानिस्तान की मिलिट्री पुलिस फोर्सेस को ट्रेनिंग देने की शुरुआत की, फिर ह्यूमैनिटेरियन काम किया, स्कूल बनाना, हॉस्पिटल्स बनाना, वहाँ के लोगों को खाना पीना, you know ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करना। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो टर्की ने यहाँ पर की है। ऐसी चीज़ों से क्या होता है, ऐसी चीज़ों से आप वहाँ के लोगों का दिल और दिमाग जो है वो जीत पाते हैं। ऑफ कोर्स ये कोई स्वार्थ की बात नहीं है, it's not about being selfish, it's more about you know आप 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 जो भी करते हैं, मैं बात कर रहा हूँ नॉट पर्सनल लाइफ की, यहाँ पर मैं बात नहीं कर रहा हूँ, I am talking about कूट कूटनीतिक दुनिया जो है, जो डिप्लोमेटिक वर्ल्ड है। डिप्लोमेटिक वर्ल्ड में आप कुछ भी करते हैं तो कहीं ना कहीं कुछ रीजंस उसके होते ही हैं। भले ही आप किसी देश की मदद करें, लेकिन वहाँ के लोग जो हैं वो आपके लिए आई मीन्स उनके लिए आप बहुत ही इम्पोर्टेंट बन जाएंगे, वो आपको, आपके देश को, आपके लोगों को रिस्पेक्ट करने लगेंगे और इतिहास के पन्नों में भी ये सारी चीज़ें लिखी जाएगी कि जब ये वक्त आया था तब उस टाइम पर इस देश ने हमारी इतनी मदद की थी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो हमेशा रिलेशनशिप जो है वो एक पॉजिटिव जोन में रहते हैं जब आप किसी की मदद करते हैं, जब आप किसी देश की मदद करते हैं। तो यहाँ पर टर्की ने यही किया है। उन्होंने वहाँ पर अगर हथियार लेकर आते और वहाँ पर लोगों you know किसी के ऊपर बॉम्ब फेंक दिया और वहाँ पर कुछ सिविलियंस की मृत्यु हो गई तो लोगों के अंदर थोड़ी बहुत नफरत पैदा होती, लेकिन आपने प्योर उनकी मदद ही की है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं दिल जीतने की कोशिश की है। फिर टर्की के रिलेशनशिप अफगानिस्तान के साथ तो बहुत ही पुराने और गहरे हैं, पाकिस्तान के साथ भी उनके रिलेशनशिप काफ़ी अच्छे हैं और इसी वजह से जब भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में कोई इश्यू होता है तो टर्की एक मीडिएटर का रोल प्ले करता है। टर्की जो है वो दोनों देशों को टेबल के ऊपर लेकर आने की एक कैपेसिटी रखता है, दोनों को नेगोशिएशन टेबल तक ले लेकर आता है और ये भी ध्यान रखता है कि दोनों जो है वो अच्छी तरीके से बातचीत करें, झगड़ा और ये सारी चीज़ें ना हों। अफगानिस्तान को लेकर जो हार्ट ऑफ एशिया की कॉन्फ्रेंस है वो भी इस्तानबुल में रखी गई थी, इसीलिए इसका नाम है Istanbul process. Turkey's growing role in Afghanistan opens a more difficult phase in relations between Delhi and Ankara. Turkey जिस प्रकार से अफगानिस्तान में अपना रोल जो है वो एक्सपांड करता जा रहा है, यही चीज़ ऐसी है जिसकी वजह से दिल्ली और अंकारा के बीच में, टर्की और इंडिया के बीच में कुछ क्लैशेस जो हैं वो हो सकते हैं। इतिहास की बात करें तो जब विश्व युद्ध द्वितीय यानी कि सेकंड वर्ल्ड वॉर जब ख़त्म हुआ, उसके बाद कोल्ड वॉर की शुरुआत हुई, शीत युद्ध की शुरुआत हुई, यूएसएसआर वर्सेस यूएसए, और उस टाइम पर टर्की जो है वो किसी एक पक्ष में, किसी एक पर्टिकुलर टीम में रहना चाहता था, एंड that was USA की टीम, क्योंकि एक तरफ रशिया जो है वो कैसे अपने एरियाज को एक्सपांड कर रहा था, उस टाइम का जो यूएसएसआर है उसकी बात कर रहा हूँ मैं। तो टर्की जो है वो चाहता था कि उनको कोई एक बड़े अम्ब्रेला में एक जगह मिले, तो यूएसए का पक्ष चुना टर्की ने, और भारत उस टाइम पर नॉन अलाइन मूवमेंट को फॉलो कर रहा था और थोड़ा बहुत झुकाव हमारा यूएसएसआर की तरफ था। तो इस चीज़ को लेकर भी दोनों देशों के बीच में डाइवर्जेंट या फिर you know अलग अलग दिशा में आप कह सकते हैं, दोनों दोनों के जो फेस हैं वो अलग अलग दिशा में थे और कोएलेस्क नहीं हो रहे थे, what is the right word, merge नहीं हो रहे थे, you know दोनों एक दूसरे के इतने कोई ख़ास फ्रेंड्स नहीं थे।
फिर ट्रेड और ये सारी चीज़ों की वजह से रिलेशनशिप जो है वो धीरे धीरे इम्प्रूव हुए और मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलेशनशिप है, हाई हेलो के रिलेशनशिप तो हमेशा से रहे हैं, लेकिन पिछले कुछ समय से हमने ये भी नोटिस किया है कि पाकिस्तान को मिलिट्री और सिक्योरिटी सपोर्ट जो है वो टर्की से काफ़ी ज़्यादा मिलने लगा है। और पाकिस्तान और टर्की की बात करें तो इतिहास में अगर हम जाएं तो 1955 के टाइम पर एक सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन ब्रिटिश ने सेटअप किया और उसमें टर्की और पाकिस्तान दोनों थे। अब ये जो सेंटो है, सेंटो नाम का जो ग्रुप है, ये 1970, I am talking about this one right, Central Treaty Organisation, इसको सेंटो कहते थे। तो ये जो सेंटो है ये 1979 में ख़त्म हो गया, लेकिन टर्की और पाकिस्तान के रिलेशनशिप जो है वो हमेशा से मजबूत रहे हैं। दूसरी चीज़ जो हमारे देश में खिलाफत मूवमेंट हुई थी उस टाइम, आज़ाद जब ये भारत नहीं हुआ था तो पाकिस्तान और बांग्लादेश भी भारत के ही पार्ट थे। तो ये जो खिलाफत मूवमेंट हुई थी और you know Gandhi ji का जो रोल था, ये सारी चीज़ें, तो उस टाइम पर खिलाफत मूवमेंट के टाइम पर भी मीन्स टाइम पर भारत ने काफ़ी सपोर्ट किया था और you know उस टाइम पर जो उनके खलीफा थे तो खलीफा को हटाया गया था, तो इसको लेकर दुनिया भर के मुस्लिम्स जो हैं वो नाराज़ हो गए थे और भारत ने भी, भारत के मुस्लिम्स भी नाराज़ थे। और फिर गांधी जी ने ये सोचा कि जो दूसरे लोग हैं, हिंदू एक्सेट्रा, जो भी हमारे देश के उस टाइम पर लोग थे, तो उनको भी मुसलमानों को सपोर्ट करना चाहिए और इससे फिर फिर से एक भाईचारा जो है वो रिवाइव हुआ। तो ये हिस्ट्री की बात है, I am sure आपने इसके बारे में पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पर हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि अब आज के ज़माने में टर्की जो है वो जब भी ये खिलाफत मूवमेंट की बात करता है तो वो भारत के बारे में बात नहीं करता है, वो बात करता है कि पाकिस्तान ने ऐसा किया था। तो ये चीज़ भी एक है। तो यहाँ पर कुछ गलत इन्फॉर्मेशन या फिर जो लिमिटेड इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल करके वो अपने रिलेशनशिप को इम्प्रूव कर रहे हैं। The shared uh, secular values between Delhi and Ankara in the pre-Erdogan era were not enough to overcome the strategic differences between the two in the Cold War. Uh, secular दोनों देश जो हैं, फिर आतातुर्क आए और आतातुर्क ने ये जब खलीफा हट गए तो फिर आतातुर्क ने, कमाल आतातुर्क ने एक मॉडर्न देश बनाया, एक मॉडर्न टर्की जो वेस्टर्न लाइफ को भी या फिर वेस्टर्न थॉट्स को भी फॉलो करे और उसी के साथ साथ जो उनकी सभ्यता है उसको भी। तो एक एक नया फ्यूजन यहाँ पर देखने को मिला, एक नए इस्लामिक देश का जन्म हुआ। लेकिन एर्दोगान के आने के बाद you know वो फिर से वो पुरानी जो एक सभ्यता है या फिर एक पुरानी जो मान्यता है उसको फिर से वापस लाना चाहते हैं। और वो पूरे रीजन में, ये जो पूरा रीजन है साउथ एशिया, तो इस रीजन में एर्दोगान, क्योंकि जो जो खलीफा थे वो टर्की में थे, तो एक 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 लंबे समय से टर्की जो है उसका एक टर्की एक ऐसा देश रहा है क्योंकि एक टाइम पर खलीफा जहाँ पर थे, that means you are the capital of Muslim world. तो एक समय पर ये टर्की मुस्लिम वर्ल्ड का कैपिटल था, तो वो कहीं ना कहीं आज भी वो स्वाद या फिर आज भी वो एक इमेज जो है वो कैरी करता है टर्की। और इसकी वजह से काफ़ी सारे सब कॉन्टिनेंट के जो देश हैं, जिसमें भारत के भारत के कुछ मुसलमान, फिर बांग्लादेश, फिर आप श्रीलंका, then you have Muslims in Maldives, right. तो ये सारे रीजन के कुछ ऐसे लोग, I am not saying everyone, लेकिन कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो टर्की को काफ़ी एक इम्पोर्टेंट जगह मानते हैं। टर्की के बारे में ये एक एक मान्यता है कि टर्की जो है एक समय पर हाई टेबल पर था, तो फिर से वो अगर बैठ जाए तो हम सपोर्ट करेंगे, you know, इस इस प्रकार की एक विचारधारा है। इसमें कोई गलत नहीं है, it's all about Islamic world की मैं बात कर रहा हूँ। बट द थिंग इज़, ये जो एक टर्की चाहता है या फिर एर्दोगान जो चाहते हैं कि वो फिर से हाई टेबल पर बैठ जाए और दूसरे जो देश है वो उनको सपोर्ट करे, तो इसमें पाकिस्तान ओपनली सपोर्ट करता है टर्की को कि टर्की इस्लामिक वर्ल्ड का हेड बन जाए, कैपिटल बन जाए, तो पाकिस्तान उनको सपोर्ट करेगा। और बदले में उनको क्या मिल रहा है? ओपनली टर्की एक ऐसा देश है जो कश्मीर क्वेश्चन के ऊपर पाकिस्तान को इंटरनेशनल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। बदले में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो हैं इमरान खान, उन्होंने ये कह दिया कि सऊदी अरेबिया से आप पावर छीन कर आप अपने पास रखिए, ऐसा एर्दोगान को कहा। और इसको लेकर काफ़ी सऊदी अरेबिया भी नाराज़ हो गया था और काफ़ी मुश्किल हो गया पाकिस्तान के आर्मी चीफ के लिए to convince the Saudi, you know, Saudi group या फिर सऊदी प्रिंस और उन उन लोगों को कन्विंस करना थोड़ा डिफिकल्ट हो गया, क्योंकि एक लंबे समय से सऊदी अरेबिया जो है वो पाकिस्तान को फाइनेंस और ये सारी चीज़ें जो है वो प्रोवाइड करता है। एर्दोगान जो है वो बांग्लादेश का भी कई कई बार विरोध कर लेते हैं। बांग्लादेश की इकोनॉमी के प्रति टर्की जो है वो अट्रैक्टेड है, लेकिन बांग्लादेश ने जैसे जमात इस्लामी के सीनियर लीडर को जब फांसी दी तो इसका काफ़ी विरोध किया टर्की ने। और जब रोहिंग्या रेफ्यूजी क्राइसिस आई तो टर्की ने बांग्लादेश को सपोर्ट करने की बात बताई, you know. तो यहाँ पर दिल जीतने के लिए भी कुछ स्टेप्स जो हैं वो नए फ्रेंड्स और नए ग्रुप्स बनाने के लिए भी टर्की अलग अलग रीजन में तैयार है। Turkey, which hosted the Caliphate in the Ottoman era, had natural spiritual resonance among the South Asian Muslims. जो मैंने अभी आपको पॉइंट समझाया, this is the one. 1924 में खलीफा को एबॉलिश किया गया था और जैसे मैंने आपको बताया कमाल आतातुर्क ने एक वेस्टर्न देश को को पैदा किया, डिज़ाइन किया, और आज एर्दोगान जो हैं वो फिर से ये वाला जो एक खलीफत वाला जो एक एक एरा था उसको फिर से लाना चाहते हैं और कुछ पुराने रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं वो भी टर्की में इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। टर्की नेटो का मेंबर भी रहा है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि रशिया के खिलाफ खड़ा रहने के लिए टर्की को एक सपोर्ट की आवश्यकता थी, तो टर्की जो है वो यूएसए के अम्ब्रेला के तहत था और you know NATO का मेंबर भी है सिंस अर्ली 1950s। लेकिन जब खुद के देश की बात आई, जब स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की बात आती है, तो काफ़ी अच्छी तरीके से काफ़ी अच्छी तरीके से टर्की जो है वो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को भी एक्सरसाइज करता है। स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी यानी कि मैं आपकी टीम में हूँ, लेकिन जब मेरे देश की बात आएगी तो फिर I am not in any team, मैं फिर आपको भी बता दूंगा कि ऐसा नहीं, ऐसा ही होना चाहिए। तो ऐसे काम करता है टर्की। सोवियत यूनियन का खतरा था, लेकिन आज रशिया से एस फोर हंड्रेड मिसाइल्स भी खरीदता है टर्की, और इसी रशिया से मीन्स एक तरफ नेटो का मेंबर है, दूसरी तरफ रशिया से एस फोर हंड्रेड मिसाइल खरीद रहा है। और जब रशिया यहाँ पर कह के मैं रिमूव कर देता हूँ, ये जो काउकेकस माउंटेन्स हैं या फिर रीजन है ये, तो इस रीजन में I am talking about ये अजरबैजान और अर्मेनिया वाला जो पोर्शन है, तो यहाँ पर जब रशिया अपनी प्राइमेसी दिखाने की कोशिश करता है, रशिया अपना एक you know big brother की तरह बिहेव करता है, तो फिर उसको चैलेंज भी कर लेता है टर्की। टर्की पहला ऐसा मुस्लिम मेजोरिटी वाला देश था जिसने इसराइल के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस को स्टार्ट किया। और दूसरी तरफ है टर्की जो है वो अरब और इस्लामिक देशों को कहता है कि इसराइल को तोड़ दीजिए, इसराइल को ऐसा कीजिए, और इसराइल के साथ खुद के रिलेशनशिप हैं, खुद के रिलेशनशिप को नहीं तोड़ेगा, ग्लोबल प्लेटफॉर्म के ऊपर इसराइल के खिलाफ भी प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश। तो इट्स अ वेरी, अगर प्योर डिप्लोमेट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो टर्की एक बहुत ही शातिर देश है, एक बहुत ही केपेबल उनकी डिप्लोमेसी है। आप इमेजिन कीजिए कि नेटो का मेंबर और रशिया से एस फोर हंड्रेड, फिर यूएसए के खिलाफ भी कुछ कह देगा, रशिया के खिलाफ भी कुछ कह देगा, लेकिन दोनों के साथ रिलेशनशिप नहीं तोड़ेगा। इसराइल के साथ रिलेशनशिप डेवलप किया, फिर इसराइल के खिलाफ कुछ गैंग भी क्रिएट करेगा और इसराइल के साथ रिलेशन भी नहीं तोड़ेगा। तो ये पैटर्न है इस टर्की की, you know काम करने की पैटर्न जो है वो इस प्रकार की है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये सारी चीज़ें इसराइल ये टर्की कर सकता है तो हम कुछ नहीं कर सकते। भारत भी, India is also very smart country. हमारे पास भी कुछ ऐसे बटन्स हैं जो अगर हम प्रेस करें तो टर्की को भी तकलीफ होगी। जैसे इंडिया और ग्रीस ने हाल ही में नेवल एक्सरसाइज की थी इस रीजन में। अब इन दोनों को इन दोनों के बीच में कुछ बॉर्डर इश्यूज हैं, you know island को लेकर कुछ इश्यूज चलते रहते हैं।
तो भारत ने ग्रीस के साथ मिलकर एक मिलिट्री एक्सरसाइज की, तो इससे टर्की काफ़ी नाराज़ हो गया। हमारी जब कश्मीर की बात आती है तब बहुत मज़ा आता है, लेकिन जब आपके रीजन की बात आती है तब पता चलता है। और भारत आप देख सकते हैं कितना कैपेबल है कि कितने दूर मिलिट्री एक्सरसाइज या फिर नेवल एक्सरसाइज करने के लिए पहुंच गया। और इसके जस्ट इमेजिन कीजिए कि टर्की की साइकोलॉजिकल हालत क्या हुई होगी जब भारत ग्रीस के साथ मिलिट्री एक्सरसाइज करता है। बहुत सारे अरबिक लीडर्स जो हैं वो भी एर्दोगन की जो पॉलिसीज़ है उसको लेकर काफ़ी you know नाराज़ रहते हैं। उनको ये पसंद पसंद नहीं है कि एर्दोगन जिस प्रकार से एक नई दुनिया बनाना चाहते हैं, तो इस्लामिक दुनिया बनाना चाहते हैं, तो इसको बहुत सारे देश जो हैं वो सपोर्ट नहीं करते हैं। और भारत के रिलेशनशिप बहुत सारे अरबिक देशों के साथ काफ़ी अच्छे होते जा रहे हैं। फिर जब दिल्ली के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है भारत के ऊपर कि हमारे यहाँ पर माइनॉरिटी जो माइनॉरिटीज़ जो है उनको प्रताड़ित किया जाता है, तो भारत के पास भी कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं। कुर्दिश लोग, कुर्दिश माइनॉरिटी जो हैं, ये बेचारे लोगों ने काफ़ी एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया आईसिस को हराने में, और उनको एक अलग से देश चाहिए, कुर्दिस्तान, उनकी एक अलग से एक हिस्ट्री है। अच्छा, लगभग चार साल पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कुर्दिस्तान के ऊपर, और ये जो उनकी हिस्ट्री है, पुरानी, एक बहुत पुरानी सभ्यता है कुर्दिश लोगों की, उनकी भाषा है, और ये इस रीजन में रहते हैं जहाँ पर आप सीरिया के कुछ पोर्शन में रहते हैं, कुछ इराक वाले पोर्शन में रहते हैं, और टर्की के साथ जो बॉर्डर शेयर करता है इराक, वहाँ पर। तो इनका कहना यह है कि हमें एक अलग से देश दे दीजिए। बहुत सारे लोग जो हैं वो टर्की में भी रहते हैं, टर्क कुर्दिश लोग, लेकिन फिर टर्की जो है ये कुर्दिश लोगों को आतंकवादी मानता है और उनका उन, उनके ऊपर काफ़ी सारे अत्याचार जो हैं वो करता रहता है। तो ये भी ऐसे पॉइंट्स हैं जो भारत उठा सकता है। तो कुछ बड़ी बड़ी चीज़ें, फ्लूइडिटी है काफ़ी जियोपॉलिटिक्स में, लिक्विडिटी या फिर you know एक लचीलापन है, तो इसको हमें बैलेंस करना सीखना होगा। फिर अब ऐसी सिचुएशन होने लगी है कि रीजनल पावर, बड़े बड़े पावर्स कमज़ोर होते जा रहे हैं, लेकिन रीजन वाइज जो इम्पोर्टेंट प्लेयर हैं वो मजबूत होते जा रहे हैं। और you know secular जो थॉट पॉइंट है या फिर थिंकिंग प्रोसेस है उसको हमें प्रमोट करना चाहिए, और ऐसे देशों के साथ मिलकर टर्की के ऊपर भी प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं हम। तो ये है चीज़ें टर्की और भारत के बारे में एक विस्तार से डिस्कशन की है। Now let's move on to other items. एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ है, कुछ नए नए चेहरे जो हैं उनको मिनिस्टर्स, वैसे इतने भी नए चेहरे नहीं हैं, काफ़ी फेमस लोग हैं ये सब, अपने अपने रीजन में तो काफ़ी फेमस हैं। तो ऐसे लोगों को मिनिस्टर मिनिस्टर्स बनाया गया है, जिसको कहते हैं कैबिनेट रीशफल हुआ, और बड़े बड़े फेमस नाम प्रकाश जावड़ेकर, रविशंकर प्रसाद, doctor Harshvardhan, DV Sadananda Gowda, Thawarchand Gehlot साहब, फिर रमेश पोखरियाल निशांक एजुकेशन मिनिस्टर जो थे, तो इन सभी को एग्जिट डोर दिखाया गया। एक जज साहब के ऊपर ममता बनर्जी जो हैं उन्होंने ये कहा था कि ये जो कोर्ट केस चल रहा है, उन्होंने एक केस फाइल किया था इलेक्शन में कुछ गलत गलत चीज़ें हुई है नंदीग्राम में, इसको लेकर एक फाइल केस फाइल किया गया और उनके जो वकील हैं ममता बनर्जी के, तो उन्होंने ये कहा कि जज साहब जो हैं उनको इस केस में से रिक्यूज़ हो जाना चाहिए। तो इसी बात को लेकर पाँच लाख रुपए का फ़ाइन जो है वो उनके ऊपर लगाया गया है ममता बनर्जी के ऊपर। तमिलनाडु का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसकी काफ़ी प्रशंसा की है सुप्रीम कोर्ट ने। यह सेकंड कोविड वेव के टाइम की बात है। दिल्ली में पेट्रोल की प्राइस हंड्रेड रुपीज़ पर लीटर को क्रॉस कर चुकी है। इसरो स्पाई केस में डीजीपी को बेल जो है वो रिजेक्ट हो गई है और एडजर्न, not reject, adjourn हो चुकी है। और रिकवरीज डिप एज महाराष्ट्र में 9500 फ्रेश कोविड के केसेस देखने को मिले हैं। एस जयशंकर साहब ईरान की विजिट में हैं और वहाँ पर जो ईरान के प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं इब्राहिम रईसी, तो उनके साथ डिस्कशन हुई। फिर ये पेगासस प्लेटफॉर्म जो है, जो स्पाईवेयर पेगासस जो है, तो उसका इस्तेमाल कैसे किया गया और you know इसको लेकर एक फोरेंसिक आर्किटेक्चर एमनेस्टी इंटरनेशनल और सिटीजन लैब ने डॉक्यूमेंट्स इश्यू किए हैं कि कैसे ह्यूमन राइट डिफेंडर्स जो हैं उनके ऊपर, उनके डिवाइसेस के ऊपर अटैक किया गया। EU forecast higher growth in Eurozone और आईएमएफ के चीफ ने कहा है कि यूएस में इन्फ्लेशन का रिस्क है। तो ये थी कुछ news items. Now let's talk about the Monk. Pioneer का ये आर्टिकल है। अगेन टिबेट के बारे में बात करेंगे। इससे पहले भी मैंने आपको टिबेट दिखाया था। तिब्बत जो है ये एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है चाइना के लिए। जैसे कश्मीर के बारे में ये देश, ये चाइना बोलते रहता है, फिर टर्की के बारे में अभी हमने देखा कि चाइना कश्मीर के बारे में बोलते हैं, तो वैसे भी नॉट वैसे ही नॉट वैसे भी वैसे ही तिब्बत एक ऐसा टॉपिक है जिसको लेकर कम्युनिस्ट चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो काफ़ी you know aggressive हो जाती है या फिर परेशान हो जाती है जब भी हम इसकी बात करते हैं तब। और शी जिनपिंग का जो एक पेट प्रोजेक्ट है, उनका एक so far the biggest project, वो जो ब्रांड एक डेवलप करना चाहते हैं बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, इसके लिए भी तिब्बत एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रीजन है। अब चाइना के लिए ये बात समझना काफ़ी डिफ़िकल्ट है कि एक लंबे समय से दलाई लामा जो हैं वो भारत में रहते हैं। भारत में, भारत ने एज ए कंट्री उनको शरण दी और तब से वो भारत में सेफली यहाँ पर you know रह रहे हैं और इसको लेकर चाइना जो है वो काफ़ी नाराज़ रहता है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का जो एक मैप है वो आपकी स्क्रीन के ऊपर है। ये है belt and this is road. इसमें थोड़ा उल्टा है, जो सी वाला रीजन है, सी वाला जो रास्ता है उसको रोड कहा गया है और जो लैंड वाला पोर्शन है उसको बेल्ट कहा गया है। ओके, Now, India touched the sensitive spot uh, the other day when Prime Minister Narendra Modi had a telephonic conversation with Dalai Lama on uh, the latter's 86th birthday. Dalai Lama के 86th birthday के ऊपर प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनके साथ टेलीफोनिक बातचीत की। 2014 के बाद पहली बार यह खबर आ रही है कि दलाई लामा के साथ नरेंद्र मोदी साहब ने बात की है। ऑफिशियली ये पहली बार है, इससे पहले हुई होगी, वी आर नॉट श्योर, लेकिन पब्लिकली कभी भी ये बात नहीं आई थी। तो जब एक तरफ हमने इंडिपेंडेंस डे जब यूएसए सेलिब्रेट कर रहा था तो जो बाइडन साहब के साथ ग्रीटिंग शेयर की, फिर दलाई लामा साहब के साथ बातचीत हुई, लेकिन सीसीपी की जो हंड्रेड ईयर्स फर्स्ट जुलाई को जो उनका चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी का जो बर्थडे था तो उसको कोई हमने रजिस्टर नहीं किया या फिर कोई इसके ऊपर बातचीत नहीं हुई। तो यू कैन क्लियरली से कि अब शायद भारत जो है ये तिब्बत वाला कार्ड इस्तेमाल करेगा और तिब्बत के लोगों का इंटरेस्ट जो है इसके बारे में ओपन नहीं था, लेकिन अब शायद ओपनली भी हम बात करने लगे और चाइना के लिए ये एक बहुत बड़ा चिंता का विषय हो जाएगा। 2011 की बात करें तो भारत और चाइना के बीच में एक मीटिंग होने वाली थी, लेकिन चाइना ने यह कहा कि दलाई लामा की जो एक इंटरनेशनल रिलीजियस कॉन्फ्रेंस है इसको कैंसिल किया जाए। भारत ने कहा ऐसा नहीं हो सकता और फिर इंडिया और चाइना की जो मीटिंग है उस वो शेड्यूल टॉक्स जो है वो फिर कैंसिल हो गई। 2020 में प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने एक नया बिल, वो एक नया एक्ट लेकर आया, टिबेटन पॉलिसी एंड सपोर्ट, जिसमें दलाई लामा चूज करेंगे कि उनका सक्सेसर कौन होगा। और इसको लेकर चाइना काफ़ी नाराज़ हो गया और चाइना फिर एक नई चीज़ लेकर आया। चाइना ने कहा कि Tibet since 1951 liberation development and prosperity, ये एक डॉक्यूमेंट वो लेकर आया और कहा कि नाइनटीन सेवेंटी, सेवनटीन नाइन्टी थ्री से तिब्बत की जो सक्सेस है, तिब्बत में जो दलाई लामा है, दलाई लामा एक पोस्ट है और दलाई लामा पोस्ट के जो सक्सेसर हैं उसमें चाइना का हमेशा से एक कहना रहेगा, चाइना जो कहेगा वही फाइनल दलाई लामा बनेंगे। तो चाइना ने ये ज़बरदस्ती अपने पास ये चीज़ खींचने की एक कोशिश की है। तो भारत अब टिबेटन अफेयर्स में ओपनली पार्ट लेगा और देखते हैं कि आगे इसमें क्या होगा। I am sure China इससे काफ़ी नाराज़ हो जाएगा। यस मिनिस्टर, इंडियन एक्सप्रेस का ये आर्टिकल है। हाल ही में ऐसा हुआ कि एक स्टूडेंट ने एक final MA semester, final semester MA के स्टूडेंट ने अंबेडकर यूनिवर्सिटी दिल्ली में एक, एक ऑनलाइन कॉन्वोकेशन में, ऑनलाइन कॉन्वोकेशन सेरेमनी में कुछ रिमार्क्स किए और इसको लेकर वहाँ जो यूनिवर्सिटी है उसने उस पर्टिकुलर स्टूडेंट के ऊपर पाँच हज़ार रुपये का फ़ाइन लगाया है। अब दिल्ली के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं मनीष सिसोदिया साहब, उन्होंने एक स्टैंड लिया है। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी एक ऐसी जगह है जहाँ पर लोगों को, खास करके बच्चे जो हैं वो फ्रीली अपने ओपिनियंस, डिबेट डेवलप कर सकें। तो ये फ़ाइन जो लगाना है ये गलत है। ये जो फ्री स्पीच है और डिसेंट, यानी कि आप अपने लीडर्स जो हैं उनसे भी अगर आप किसी चीज़ को लेकर खुश नहीं है तो आप ओपनली कह सकते हैं कि we are not happy about this particular thing.
तो ये अधिकार जो है वो हर किसी का होना चाहिए और एक स्टैंड लिया है एजुकेशन मिनिस्टर ने, क्योंकि एक लंबे टाइम से हमने देखा कि 2016 में रोहित वेमुला ने आत्महत्या की और फिर एनटीसीए प्रोटेस्ट के टाइम पर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को जेल के पीछे डाला गया। तो यहाँ पर जब एजुकेशन मिनिस्टर एक स्टैंड लेते हैं तो दिस इंडिकेट्स के एटलीस्ट हर जगह पर नहीं लेकिन कुछ जगह पर ऐसी सरकारें भी हैं या फिर ऐसे लोग भी हैं जो जेन्युइनली स्टैंड लेने के लिए इस प्रकार के स्टैंड के बच्चों एजुकेशन मिनिस्टर ऐसे हैं जो यूनिवर्सिटी अगर उनके ऊपर फाइन लगाती है तो, और वो भी फिर केजरीवाल के खिलाफ उन्होंने कुछ बात की थी, तो फिर भी स्टैंड लेना, तो that is very very brave of Mister Sisodia. And जो मैंने आपको प्रश्न पूछा था तो उसका आंसर आपकी स्क्रीन के ऊपर है। This is your new question. PDF को डाउनलोड करने के बाद इसको आराम से देख लीजिएगा। I will see you soon. Till then enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।